हेलो एवरीवन, आप सभी का मेरे चैनल commerce educlub में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग पढ़ेंगे management क्या होता है, उसके नेचर्स, जिसको फीचर्स कैरेक्टर्स भी कहते हैं, ये सारे सिनोनिम्स हैं उसके। तो पहले हम लोग management के बारे में पढ़ेंगे कि management क्या होता है। Management can be scanned as management T, ठीक है। management वर्ड को अगर हम लोग निचोड़ दें, मतलब तोड़ दें, तो इससे तीन वर्ड निकल के आता है, manage, man and T. Manage से तो सबको पता है कि मैनेज क्या होता है, किसी भी चीज़ को अच्छे से करना, मैनेज करके करना, वो होता है मैनेज। मैन इंसान, टी, टी से हम लोग समझेंगे टैक्टफुली, ठीक है, चतुराई से। तो मैनेज मैन टैक्टफुली मतलब इंसान को चतुराई से मैनेज करना, that is management. ये हो गया कॉमन टर्म्स में, कॉमन शब्दों में, आसान भाषा में। अब इसको हम लोग एज अ डेफिनेशन पढ़ें तो management is the art of getting work done by others, ठीक है, एक कला है दूसरों से काम करवाने का, management एक कला है। और अगर डेफिनेशन के, अगर एक और डेफिनेशन देखते हैं हम लोग कि management is the art of knowing exactly what you want your men to do and then seeing that they do it in the best and cheapest way. ये डेफिनेशन दिया है एफ डब्ल्यू टेलर ने। इस, इसका मतलब है कि management is the art of knowing, management एक कला है जानने का कि, अम, इंसान से जो भी उसके वर्कमैन है अंडर जो काम कर रहे हैं उससे कैसे क्या काम करवाना है और देखना कि वो काम अपना अच्छे से कर भी रहे हैं या नहीं, सस्ते में, अच्छे में, बेस्ट वे में कर, कर रहे हैं या नहीं, ये इसका देखना भी काम है, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे characteristics of management. कैरेक्टरिस्टिक्स मैंने यहाँ पे फाइव कैरेक्टरिस्टिक्स लिए हैं। पहला है गोल ओरिएंटेड, दूसरा है डायनामिक, तीसरा है pervasive, group activity, continuous process और बैलेंस इफेक्टिवनेस एंड एफिशिएंसी, ठीक है। इसको बहुत ईजिली हम लोग समझ सकते हैं और इसको याद करने का बहुत ही, अ, छोटा सा एक्रोनिम मैंने बनाया है, that is G D P G C B. G, G D P तो हम लोग जानते हैं, ये एक वर्ड है, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, आप लोग सभी लोग वाकिफ़ होंगे इस वर्ड से। And J C B, G C B को हम लोग जे को, जी को हम लोग रिप्लेस कर देंगे जे से, ताकि हम लोग के माइंड में क्लियरली बैठ जाए कि जी डी पी और जे सी बी यानी जी सी बी।
ये हम लोग कैरेक्टरिस्टिक्स को याद करने का एक सिंपल टर्म्स में हम लोग इसको समझ सकते हैं। गोल ओरिएंटेड होता है management. गोल ओरिएंटेड का मतलब क्या होता है कि management जो है अपना वर्क करता है तो वो उसका मोटिव ही यही होता है कि उसको अपने गोल को, ऑब्जेक्टिव को अचीव कर ले, ठीक है। तो पहला हो गया गोल ओरिएंटेड। दूसरा है डायनामिक। डायनामिक मतलब, डायनामिक का मतलब होता है कि जो स्थिर नहीं रहता, दैट कीप्स ऑन चेंजिंग, जो हमेशा, अ, बदलते रहता है। तो as per the changing environment, ठीक है, जब जैसे जैसे इन्वायरमेंट में बदलाव आता है वैसे वैसे management को चेंज करना पड़ता है अपने डिसीजंस को, अपने एक्शंस को, अपने, अ, अ, गोल्स को, गोल्स को नहीं, अपने क्या कहते हैं, अपने चेंज करते हैं। परवेसिव, परवेसिव का मतलब होता है कि जो हर जगह प्रेजेंट हो। परवेसिव को आ-, और आसानी से आप समझिए, परवेसिव, पर जिसमें पर लगा है वो एक जगह स्थिर नहीं रह सकता, ठीक है, वो एक जगह नहीं रह सकता, वो हर जगह है। जिसके पास पंख है वो तो हर जगह उड़ेगा ना। तो परवेसिव का मतलब भी वही होता है कि ये हर जगह, उम, होता है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में ही management होता है, या जहाँ बिजनेस नहीं होता है, जो एन जी ओज़ हैं वहाँ भी, जहाँ पे प्रॉफिट मेकिंग नहीं होता ऑर्गेनाइजेशंस, वहाँ भी management होता है। स्कूल, कॉलेजेस, किचन, हर जगह management होता है, ठीक है। तो ये परवेसिव होता है नेचर में। ग्रुप एक्टिविटी, अभी हम लोग पढ़े कि, अ, management इज़ management टैक्टफुली, इंसान ही को तो टैक्टफुली मैनेज करना है, इंसान ही को तो चतुराई से मैनेज करना है, तो एक से होगा क्या, किसको मैनेज करेंगे? तो ये ग्रुप एक्टिविटी है, कोई सिंगल पर्सन नहीं कर सकता है, ठीक है। और it's a continuous process, management जो है वो एक कंटिन्यूअस प्रोसेस है, ठीक है। अ, continuous process in the sense कि management जो है वो हमेशा चलता रहता है। एक मैनेज, एक कंपनी है, वहाँ के डिफरेंट मैनेजर्स हैं, कोई प्लानिंग कर रहा है, डिफरेंट डिपार्टमेंट्स है, कोई प्लानिंग कर रहा है, कोई किसी का मैनेजर ऑर्गेनाइजिंग कर रहा है, कोई स्टाफिंग कर रहा है, तो ये ऑन गोइंग प्रोसेस चलता ही रहता है। It's a continuous process. And last में है balance, effectiveness and efficiency. Effectiveness का मतलब हो गया है कि कोई भी काम लेस टाइम में करना, कम टाइम में करना। इफ़िशियंसी मतलब होता है लेस वेस्टेज के साथ करना, क्योंकि रिसोर्सेज हमारे स्कार्स हैं, तो कोशिश यही होनी चाहिए कि उसकी कम से कम वेस्टेज हो। फिर तो ये, और management का काम होता है कि इन दोनों में बैलेंस बनाना, ठीक है।